हाय फ्रेंड्स, अब हम लोग देखते हैं कि अगर कोई भी गिवन नंबर आपको दिया हुआ है तो चेक करना है कि वह गिवन नंबर जो है 7 से डिविजिबल है या नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो भी कोई भी एक नंबर लेंगे, ठीक है। सपोज मान लेते हैं कि हम जो है आपका एक नंबर लेते हैं, ठीक है, 672, ठीक है। अब चेक करना है कि ये गिवन नंबर जो है वह 7 से डिविजिबल है या नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो यूनिट डिजिट है उस यूनिट डिजिट को डबल करेंगे। अब बात आती है कि यूनिट डिजिट क्या है, तो देखो, तो इसे हम कहते हैं यूनिट डिजिट, ये आपका टेंस डिजिट है, ये आपका हंड्रेड डिजिट है। तो कभी भी आपको कोई भी गिवन नंबर है और उसे चेक करना है कि वह नंबर जो है 7 से डिविजिबल है या नहीं है, सबसे पहले आप यूनिट डिजिट देखना है, ठीक है। यूनिट डिजिट हमारा क्या है, 2 है, ठीक है। यूनिट डिजिट जो है, यूनिट डिजिट जो है हमारा क्या है, 2 है, ठीक है। उसके बाद जो है जो यूनिट डिजिट है उस यूनिट डिजिट को क्या करना है, डबल करना है, ठीक है। तो देखो डबल करने के लिए क्या करें, 2 को 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो मीन्स कितना हो गया, 4 हो गया, ठीक है। तो अब देखो कि जो आपका, अब तो 2 को, इस 2 को आप रिमूव कर दो। यहाँ पे देखो आप 672 है, तो 2 जो है आपका क्या है, यूनिट डिजिट है, तो इस 2 को आपको क्या करना है, अलग कर देनी है, ठीक है। जो आप इसे क्या करें, डबल कर दिया, और जो बाकी डिजिट बच रहे हैं और उस डिजिट से जो नंबर फॉर्म हो रहा है, तो उस नंबर कौन सा फॉर्म हो रहा है आपका, सिक्स टू सिक्स सेवन हो रहा है, मतलब 67, ठीक है। तो इस 67 से आपको क्या करना है, जो यूनिट डिजिट को आपने डबल किया था उसको क्या करना है, ये रेस्ट जो डिजिट से जो नंबर फॉर्म हो रहा है उसमें से क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है, मतलब 67 में से इस 4 को सब्ट्रैक्ट करना है, ठीक है। तो देखो, तो अब कितना हो गया, 67 में से 4 गया तो कितना हुआ आपका, 67 में से 4 गया तो आपका 63 हो गया, ठीक है। तो अब चेक करना है कि जो 63 जो है यह आपका 7 से डिविजिबल है या नहीं है। तो अब देख रहे हैं 63 जो है वह हमारा 7 से डिविजिबल है, कैसे, 9 बार में आपका क्या हो रहा है, कैंसिल हो जा रहा है, ठीक है। इसका मतलब जो है, इसका मतलब जो है जो हमारा गिवन नंबर है 672 जो है वह भी जो है 7 से डिविजिबल है। चलो देख लेते हैं कि 7 से डिविजिबल है या नहीं है। तो देखो 672 हो गया, तो आपका कितना होगा, 672 जो था, अगर सेवन से, सेवन से डिविजिबल करें तो कैसे होगा, देखो 7 9 जा कितना होता है, 7 9 जा आपका कितना होता है, 63 होता है।
सिक्सटी थ्री, तो आपका सिक्सटी थ्री तो फोर आया, ठीक है, फोर बचा यहाँ पे, फोर टू फोर्टी टू, तो सेवन सिक्स जा कितना होता है, फोर्टी टू होता है, ठीक है, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू होता है। इसका मतलब जो है आपका सिक्स सेवेंटी टू जो है वह कितना बार में कैंसिल हो गया, आपका जो नाइन्टी सिक्स बार में। इसका मतलब जो है कि जो गिवन नंबर जो है सेवन से डिविजिबल है। इसे कितना आसानी से चेक कर लिए कि सिक्स सेवेंटी टू जो है सेवन से डिविजिबल है या नहीं है। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, यूनिट डिजिट जो है यूनिट डिजिट को डबल करोगे और यूनिट डिजिट को हटा दोगे उसको, ठीक है। उसके बाद जो भी तुम्हारा रेस्ट डिजिट बच रहा है, मतलब टेंस डिजिट, हंड्रेड डिजिट या थाउजेंड डिजिट जो भी बच रहा है थाउजेंड, तो उस डिजिट से जो भी नंबर फॉर्म हो रहा है उस नंबर में से आप जो भी यूनिट डिजिट को डबल किए हो उसको सब्ट्रैक्ट करोगे और आफ्टर सब्ट्रैक्शन जो होता है जो भी आपका रिजल्ट मिल रहा है उस रिजल्ट को चेक करोगे कि वह गिवन वह नंबर जो है जो भी आपका आया हुआ है वह आपका सेवन से डिविजिबल है या नहीं है। अगर है तो इसका मतलब है कि जो आपका गिवन नंबर है वह सेवन से डिविजिबल होगा। चलो एक और नंबर लेते हैं, ठीक है। तो हम लेते हैं आपका फाइव थ्री, उसके बाद फोर वन। अब चेक करते हैं कि ये नंबर जो है हमारा सेवन से डिविजिबल है या नहीं है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम यूनिट डिजिट को चेक करेंगे क्या है यूनिट डिजिट। हमारा यूनिट डिजिट जो है वन है, ठीक है। क्या है हमारा यूनिट डिजिट, यूनिट्स जो डिजिट है, यूनिट डिजिट जो है हमारा क्या है वन। अब वन को क्या करेंगे, डबल करेंगे, ठीक है। तो जो आपका यूनिट डिजिट है उसे डबल करेंगे। इसका मतलब उस डबल करने के लिए क्या करते हैं, हम टू से उसमें मल्टीप्लाई करते हैं। तो वन को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू, इसका मतलब वन का डबल जो है कितना हो गया, टू हो गया। अब जो रेस्ट डिजिट बच रहा है कौन सा बच रहा है आपका फाइव थ्री फोर, तो इससे नंबर क्या फॉर्म हो रहा है आपका फाइव थर्टी फोर। तो अब फाइव थर्टी फोर में से जो भी यूनिट डिजिट को आपने डबल किया था उसको आप क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करोगे, ठीक है। जैसे ही सब्ट्रैक्ट करोगे तो आपका क्या आएगा, तो फाइव थर्टी टू में से आप फाइव थर्टी फोर में से टू को सब्ट्रैक्ट करो कितना आएगा, फाइव थर्टी टू आ जाएगा, ठीक है। फाइव थर्टी फोर में से टू को सब्ट्रैक्ट करो कितना आएगा, फाइव थर्टी टू आएगा। अब चेक करना है कि ये जो हमारा रिजल्ट आया है तो ये सेवन से डिविजिबल है या नहीं है। तो देखो, तो ये कैसे चेक करेंगे, तो देखो सेवन, तो आपका सेवन सेवन जो कितना होता है, फोर्टी नाइन होता है। सेवन सेवन जब फोर्टी नाइन, तो फोर्टी नाइन और फोर कितना फिफ्टी थ्री, तो मीन्स फोर और टू फोर्टी टू, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू। इसका मतलब जो है ये हमारा जो भी सब्ट्रैक्ट करने पे जो भी हमारा रिजल्ट आया है ये हमारा सेवन से डिविजिबल है। इसका मतलब है कि हमारा जो गिवन नंबर है वह भी खुद जो है सेवन से डिविजिबल होगा, ठीक है। तो देखो अब चेक करते हैं कि वह नंबर जो होता है डिविजिबल है या नहीं है। तो देखो हमारा नंबर क्या है फाइव थ्री फोर वन, ठीक है। अब चेक करते हैं ये नंबर डिविजिबल है कि नहीं। पहले तो आप चेक कर ले कि हाँ ये नंबर जो होता है आपका सेवन से डिविजिबल होगा। अब सेटिस्फाई हो जाना कि डिविजिबल हो रहा है या नहीं हो रहा है, ठीक है।
तो देखो जब इस नंबर को फाइव थ्री फोर वन को सेवन से डिवाइड करोगे तो देखो तो कितना होगा, सेवन सिक्स जा आपका सेवन सिक्स जा आपका सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, ठीक है। उसके फोर्टी नाइन तो आपका फोर आया, तो फोर फोर फोर्टी टू होता है, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू आया तो आपका टू आया, टू और one twenty one, seven three जा ट्वेंटी वन। इसका मतलब जो है देखो ये गिवन नंबर जो है वह सेवन से डिवाइड हो गया, कितना बार में, सेवन सिक्सटी थ्री बार में। अब एक और नंबर लेते हैं और उसे चेक करते हैं कि क्या वह गिवन नंबर जो है वह सेवन से डिविजिबल है या नहीं है, ठीक है। तो सपोज हम लेते हैं आपका सेवन सेवन थ्री जीरो फाइव। अब चेक करते हैं ये हमारा गिवन नंबर जो है सेवन से डिविजिबल है या नहीं है, ठीक है। तो देखो सबसे पहले क्या करोगे, यूनिट डिजिट देखोगे, तो यूनिट डिजिट क्या करोगे, यूनिट डिजिट को आप डबल करोगे, ठीक है। यूनिट डिजिट क्या है आपका, इसमें जो आपका यूनिट डिजिट है, यूनिट जो डिजिट्स जो है वह क्या है, फाइव है। अब यूनिट डिजिट को क्या करोगे, डबल करोगे, ठीक है। यूनिट डिजिट को डबल करोगे तो जैसे ही फाइव को डबल करने के लिए क्या करोगे, फाइव को टू से मल्टीप्लाई करो, कितना हो गया आपका, टेन हो गया। अब टेन हो गया। अब जो भी आपका डबल हुआ यूनिट डिजिट का, उस डिजिट को अभी या डबल नंबर को आप क्या करोगे, रेस्ट जो डिजिट से उसमें सब्ट्रैक्ट करोगे, मतलब रेस्ट डिजिट से जो नंबर फॉर्म हो रहा है उसमें से क्या करोगे, टेन को सब्ट्रैक्ट करोगे, तो आपका सेवन थर्टी हो गया। तो सेवन थर्टी देखो, तो आपका सेवन थर्टी हो गया, सेवन थर्टी है। अब उसमें से क्या करोगे, अब उसको जो फर्स्ट डिजिट को आपने डबल किया है उसको क्या करोगे, सब्ट्रैक्ट करोगे। जैसे ही आप टेन सब्ट्रैक्ट कर रहे हो तो आपका कितना आ रहा है, सेवन ट्वेंटी आ रहा है, ठीक है। अब चेक कर रहे हैं कि क्या ये जो नंबर है सेवन से डिविजिबल है। देखो सेवन वन जा, सेवन वन जा आपका सेवन, उसके बाद ट्वेंटी, ट्वेंटी आ रहा है, तो आपका ट्वेंटी तो कैंसिल हो नहीं रहा है, ट्वेंटी तो कैंसिल होना है। इसका मतलब जो है अगर आपका ये जो रिजल्ट जो है सेवन से डिविजिबल नहीं है तो आपका यह गिवन नंबर जो है ये भी सेवन से डिविजिबल नहीं होगा, ठीक है। चेक कर लेते हैं है कि डिविजिबल होगा या नहीं होगा। चलो सेवन थ्री जीरो फाइव, देखो सेवन वन जा सेवन, उसके बाद जो था टू डिजिट एक बार मैं एक जीरो को पुट करेंगे, उसके बाद कितना होगा सेवन, आपका सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन हो गया और आपका नाइन्टी फाइव आ रहा है, तो आपका सेवन थ्री जा सेवन फोर जा कितना हुआ आपका ट्वेंटी एट हो गया, ठीक है। सेवन फोर जा ट्वेंटी एट हो गया और एट और टू आ रहा है, टू और फाइव ट्वेंटी फाइव हो रहा है, तो ट्वेंटी फाइव जो है आपका सेवन से डिविजिबल होगा नहीं। इसका मतलब जो है ये गिवन नंबर जो है ये नॉट डिविजिबल जो है, not divisible by divisible by seven, यह 7 से डिविजिबल नहीं होगा। क्यों? क्योंकि आपने जब क्या किया, यूनिट डिजिट को डबल किया है और रेस्ट डिजिट से जो नंबर फॉर्म हुआ है उसमें से डबल यूनिट डिजिट का डबल जो है उसको सब्ट्रैक्ट किए हो, तो देखो कि आपका जो वह रिजल्ट जो है वह 7 से डिविजिबल नहीं है। इसका मतलब जो है आपका गिवन नंबर भी 7 से डिविजिबल नहीं होगा। ओके, अब कोई डाउट तो नहीं होगा। तो प्लीज़ दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे और आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर करें, क्योंकि आपका लाइक एंड सब्सक्राइब ही मोटिवेट करता है दोस्तों। Okay, thank you friends.